मेरा एक दोस्त था जो एक लड़की से बहुत प्यार करता था और वो उस लड़की से शादी भी करना चाहता था। फिर एक बार वो हिम्मत जुटाकर चला ही जाता है लड़की का हाथ मांगने के लिए लड़की के पापा के पास। फिर लड़की के पापा भी लड़के की जिद देखकर शादी के लिए हाँ कह देते हैं, लेकिन उनकी एक शर्त थी। शर्त ये थी कि वो अपनी बेटी की शादी उससे तभी करवाएंगे जब वो उनके घर में बहू बनकर आएगा। जी हाँ, सही सुना आपने, ना कि घर जमाई बल्कि बहू बनकर। सुनकर थोड़ी हैरानी होगी दोस्तों, क्योंकि ऐसी शर्त कोई रखता है क्या? और ऐसी शर्त कोई मानेगा भी क्या? लेकिन मेरा दोस्त था दीवाना, उसने शर्त को तुरंत मान लिया और वो बहू बनने के लिए तैयार हो गया। कहते हैं इंसान प्यार में अंधा होने लगता है, लेकिन मेरा दोस्त साला प्यार में पागल भी बन चुका था, इसलिए उसने ये पागलों वाली शर्त को हाँ कह दिया। पर खैर, कुछ दिनों में उन दोनों की बड़े धूमधाम से शादी हो जाती है। अब शर्त के मुताबिक शादी में सब कुछ उल्टा होने लगता है। जैसे बाराती दूल्हे वाले को नहीं बल्कि दुल्हन को लेकर आते हैं, और लड़के की नहीं बल्कि लड़के की फूफी नाराज हो जाती है। ये सब उल्टा पुल्टा होते देख मैंने भी उल्टे कारनामे करना शुरू कर दिया। मैंने दूल्हे के नहीं दुल्हन की जूती चुराई। फिर दुल्हन ने मुझे पैसे भी दिए। अपने को क्या यार, अपना तो खर्चा निकल गया। पर खैर, शादी खत्म होते ही वो घड़ी आ ही गई जिसका सभी को बेसब्री से इंतजार था, विदाई का वक्त। विदाई का वो क्या ही नज़ारा था। दूल्हे की आंखों से आंसुओं की बौछार हो गई। अपने माँ के कंधे पर सिर रख के वो फूट फूट के रो रहा था। उसे ससुराल ले जाने के लिए लड़के वालों ने सवारी का इंतज़ाम किया था, लेकिन वो सवारी में बैठने के लिए मान ही नहीं रहा था, इसलिए उसके साथ मुझे भेजा गया और फिर हम सवारी में बैठकर चले जाते हैं। और इस तरह विदाई का प्रोग्राम संपन्न हो जाता है। आज उसकी शादी को दो साल हो चुके हैं दोस्तों, लेकिन वो बहुत खुश है। वो खुश इसलिए भी है क्योंकि अभी वो आठ महीने का प्रेग्नेंट है और अगले ही महीने उसकी डिलीवरी होने वाली है। लड़का होगा या लड़की, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि अगर आपके पास उल्टे पुल्टे तरीके मौजूद हो तो डर का है का?